सबसे पहले इस टाइटल को देखते हैं, towards the end game. Towards का मतलब होता है की ओर, और एंड गेम का मतलब होता है जब कोई भी खेल समाप्त होने वाला वाला होता है, तो कोई भी प्रोसेस है उसकी जो लास्ट स्टेज है उसके लिए भी हम यूज़ करते हैं end game, towards the end game. Opposition parties are getting better with their tactics. Tactics का मतलब होता है दाव पेच। तो विपक्ष की जो पार्टीज हैं वे बेहतर होती जा रही हैं विथ their tactics, यानी कि दाव पेच इस्तेमाल करने के मामले में विपक्षी पार्टीज बेहतर होती जा रही है। In the fourth phase of the Lok Sabha election 2024, तो यहाँ पे एंड गेम किसे कहा गया है कि ये जो आम चुनाव हो रहे हैं बिल्कुल समाप्ति की ओर हैं। तो in the fourth phase of the Lok Sabha election 2024 कि 2024 के जो लोकसभा इलेक्शन है उसका जो चौथा चरण है उसमें क्या हुआ, 96 कॉन्स्टिट्यूएंसीज वोटेड ऑन मंडे, कि इस चौथे चरण में सोमवार को 96 जो निर्वाचन क्षेत्र है उनमें मतदान हुआ। विथ दिस, और इस चरण के मतदान के साथ the voting process in 23 states and union territories has been completed, कि 23 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में ये जो लोकसभा चुनाव की वोटिंग प्रक्रिया है ये कंप्लीट हो गई है। सो फार अब तक 379 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैव वोटेड, कि अब तक 379 जो निर्वाचन क्षेत्र हैं उनमें लोगों के द्वारा वोट डाले जा चुके हैं, which include all 25 seats in Andhra Pradesh. अब ये जो 379 कॉन्स्टिट्यूएंसीज की हम बात कर रहे हैं इसमें क्या-क्या शामिल है कि भाई आंध्र प्रदेश की 25 सीटें भी शामिल हैं और ऑल 17 सीट्स इन तेलंगाना ऑन मंडे। तो कुल मिला के मंडे को तेलंगाना की 17 सीटों पर भी जो है वोटिंग डाली गई, वोट डाले गए, और आंध्र प्रदेश की 25 सीटों पर जो है वोट डाले गए। Polls were also held in the simultaneous assembly elections. चुनाव जो है आयोजित कराए गए, पोल्स वर ऑल्सो हेल्ड कहाँ पर, इन द साइमल्टेनियस। साइमल्टेनियस का मतलब होता है एक साथ।
Assembly elections in Andhra Pradesh for all 75 seats and in Odisha in 28 of 147। तो देखो, इन लोकसभा चुनावों के साथ ही आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में विधानसभा के चुनाव भी हुए। आंध्र प्रदेश की विधानसभा की जो 175 सीट्स हैं ना, टोटल 175 सीट्स पर वोटिंग हुई, और उड़ीसा में विधानसभा की जो टोटल 147 सीट्स हैं उनमें से 28 से सीट्स पर वोटिंग हुई। इन दीज स्टेट्स, इन राज्यों में the BJP has had a blow hot blow cold rivalry. देखो, blow hot and blow cold, इसका मतलब क्या होता है? जब हम बोलते हैं ना ब्लो हॉट एंड कोल्ड, इसका मतलब होता है किसी चीज़ के प्रति अपने एटीट्यूड को लगातार चेंज करते रहना। कभी तो आप जो है बहुत ज़्यादा उत्साहित हो जाते हो किसी बात को लेकर, कभी जो है बिल्कुल इंटरेस्ट ही नहीं दिखाते, आप बिल्कुल बिल्कुल उदासीन हो जाते हो। तो इन राज्यों में वहाँ की जो क्षेत्रीय पार्टीज़ हैं उनके साथ बीजेपी का बिहेवियर कैसा रहा है, ब्लो हॉट और ब्लो कोल्ड वाला। कभी तो बीजेपी उनके साथ जो है बहुत ज़्यादा उत्साह में आ जाती है, कभी जो है इंडिफरेंट हो जाती है, इंटरेस्ट खो देती है बिल्कुल। राइवलरी का मतलब है प्रतिद्वंद्विता विद रूलिंग रीजनल पार्टीज़। तो कुल मिला के हम बात करें आंध्र प्रदेश और उड़ीसा की, तो वहाँ पर जो क्षेत्रीय पार्टीज़ हैं उन क्षेत्रीय पार्टीज़ के साथ बीजेपी की प्रतिद्वंद्विता जो है वो कैसी रही है, हॉट एंड कोल्ड वाली, ब्लो हॉट एंड कोल्ड वाली, यानी कि लगातार अपने एटीट्यूड को चेंज करते रहना। The YSRCP in Andhra Pradesh and BJD in Odisha in its elaborate plans to make some gain. अब देखो, यहाँ पर अगर हम बात करें रीजनल पार्टीज़ की, तो आंध्र प्रदेश में रीजनल पार्टीज़ कौन सी है, जो एक प्रमुख पार्टी है वाई एस आर सी पी, और उड़ीसा में जो प्रमुख रीजनल पार्टी है वो है बी जे डी। तो इन दोनों पार्टीज़ के साथ बीजेपी जो है ब्लो है ब्लो हॉट एंड कोल्ड वाला गेम खेलती रही है। और क्यों ऐसा बीजेपी ने किया है? बीजेपी का एक इलेबोरेट प्लान, इलेबोरेट प्लान का मतलब होता है विस्तृत योजनाएं, विस्तृत प्लान आपके, टू मेक सम गेन, कि बीजेपी लगातार इस बात के प्रति जो है सचेत रही है कि वो कुछ फ़ायदा जो है, कुछ पकड़ जो है इन क्षेत्रों में अपनी बना सके। तो इस विस्तृत प्लान के चलते बीजेपी ने आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में कौन सी नीति अपनाई है, ब्लो हॉट एंड कोल्ड वाली। Of the 96 seats up for the take in this phase, the BJP had won 42 in 2019। यानी कि इस चु-, चुनाव का ये जो चौथा चरण है इसमें 96 सीट्स जो हैं उन पे मुकाबला है, और इन 96 सीट में से बीजेपी ने 2019 के चुनाव में कितनी सीटें जीती थी, 42।
While the YSR Congress had won 22 in Andhra Pradesh, जबकि जो वाईएसआर कांग्रेस पार्टी है उसने आंध्र प्रदेश में 22 सीटें जीती थी। And the BRS 9 in Telangana, और बीआरएस ने तेलंगाना में 9 सीटें जीती थी। द कांग्रेस हेल्ड 6, कांग्रेस ने 6 सीटें जीती थी। With no overarching theme, overarching का मतलब होता है कोई भी ऐसी बात, जब हम कहते हैं ना ओवर आर्चिंग तो हम कह सकते हैं कोई भी ऐसी बात जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्यों? क्योंकि वो बाकी अन्य चीज़ों को प्रभावित करती है, उसको हम बोलते हैं overarching. Theme defining the ongoing, ongoing का मतलब है जो जारी है और कैंपेन का मतलब है अभियान। इन दिस जनरल इलेक्शन, तो ये जो आम चुनाव हैं इनमें कोई भी ऐसी महत्वपूर्ण थीम नहीं है, यानी कि एक होती है ना चुनाव के दौरान कोई जो लहर होती है, कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट थीम होती है, तो ऐसी कोई इंपॉर्टेंट थीम इस चुनाव के दौरान हमें देखने को नहीं मिलती है। Parties and leaders have been testing, तो विभिन्न जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं और उनके जो नेता हैं, हैव बीन टेस्टिंग, वेरियस का मतलब है कई, विविध, slogans to rally voters around. देखो रैली अराउंड इसका मतलब होता है जुटाना। जब हम बात करते हैं रैली अराउंड तो रैली अराउंड का मतलब होता है कि आप क्या कर रहे हो, लोगों को जुटा रहे हो, उनका सपोर्ट पाने के लिए उनको ज्वाइन करने का काम कर रहे हो। तो कुल मिला के एक कोई इम्पोर्टेंट थीम तो है नहीं इस चुनाव में। तो विभिन्न पार्टी और विभिन्न पार्टी के जो लीडर्स हैं वो क्या कर रहे हैं, कई तरह के नारे जो हैं उनका प्रयोग कर रहे हैं वोटर्स को अपनी तरफ जुटाने के लिए। मीनवाइल इसी बीच election commission of India ECI की भाई जो चुनाव आयोग है, and the principal opposition party, और जो मुख्य विपक्षी पार्टी है, कौन सी है मुख्य विपक्षी party? Congress, had an unsavoury exchange. Unsavoury का मतलब होता है अनप्लेजेंट, है ना, उसको हम बोलते हैं अनसेवरी, अप्रिय। एक्सचेंज का मतलब है कि भाई क्या हुआ है कि इसी बीच हमें ये देखने को मिला है कि कांग्रेस और ईसीआई के बीच कुछ स्टेटमेंट्स जो हैं दिए गए हैं आपस में एक दूसरे के प्रति, और ये स्टेटमेंट्स जो हैं अनप्लेजेंट हैं। Responding to Congress President Mallikarjun Kharge's questioning of the delay in the release of voter turnout data. Turnout का मतलब होता है उपस्थिति, वोटर टर्नआउट का मतलब हुआ कितने मतदाता मतदान डालने उपस्थित हुए। रेस्पॉन्डिंग टू यानी कि प्रतिक्रिया देते हुए, जवाब देते हुए, कांग्रेस प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे ने जो सवाल किए थे, किस बात को लेकर उन्होंने सवाल किया था कि भाई ये डिले क्यों हो रहा है in the release of voter turnout data, कि कितने वोटर्स जो हैं वो वोट डालने आए, इससे संबंधित आंकड़े जो हैं वो तुरंत रिलीज़ किए जाएं, इसमें डिले क्यों हो रहा है, इस तरह का सवाल जब मिस्टर मल्लिकार्जुन खड़गे ने किया था तो इस सवाल के प्रति प्रतिक्रिया देते हुए ईसीआई ने क्या कहा?
The ECI said people held such doubts in contempt, कि लोग इस तरह के डाउट्स को, यानी कि मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा जिस तरह का डाउट दिखाया गया, इस तरह के डाउट्स को लोग जो हैं वो किस रूप में देखते हैं? People held such doubt in contempt. देखो, जब हम बात करते हैं ना होल्ड समथिंग इन कंटेम्प्ट, तो इसका मतलब है कि आप उस चीज़ को उतना ज़्यादा अटेंशन नहीं देते। तो कुल मिला के ईसीआई का ये कहना था कि भाई मल्लिकार्जुन खड़गे ने जिस तरह के सवाल किए हैं, जिस तरह की बातें उन्होंने की है, इस तरह की बातों को पब्लिक जो है ज़्यादा अटेंशन नहीं देती, इस तरह की बातें जो है रेस्पेक्ट के लायक नहीं है, अटेंशन के लायक नहीं है। मिस्टर खड़गे हिट बैक, और मिस्टर खड़गे ने जवाबी प्रतिक्रिया देते हुए, हिट बैक का मतलब है जवाबी प्रतिक्रिया, सेइंग, ये कहते हुए मिस्टर खड़गे ने जो है जवाबी प्रतिक्रिया दी, इट वाज पजलिंग, कि भाई ये बात जो है ना समझ में आने लायक नहीं है, that the ECI was not acting on, acting on का मतलब है एक्शन लेना, communal and casteist statements by the prime minister and the BJP, कि इस चुनावी अभियान के दौरान जो सांप्रदायिक और जातिगत स्टेटमेंट्स प्राइम मिनिस्टर और बीजेपी के द्वारा दिए गए, उनके खिलाफ ईसीआई कोई एक्शन क्यों नहीं ले रही है। The BJP and the Congress have continued to mobilise, mobilise का मतलब होता है जुटाना, जैसे वोटर्स जो हैं उनको जुटाना, largely around questions of religious and caste identities respectively. Respectively का मतलब हो गया क्रमशः। तो बीजेपी जो है किस तरह से वोटर्स को जुटाने में लगी हुई है, किन सवालों के आसपास बीजेपी जो है वोटर्स को जुटाने में लग रही है, धार्मिक सवालों के आसपास। और कांग्रेस किन सवालों के आसपास वोटर्स को जुटाने का प्रयास कर रही है, जातिगत पहचान के आसपास। A mischievous representation of the demographic trends in the country. देखो, मिस्चीवियस का मतलब होता है ऐसा बिहेवियर या आपके ऐसे शब्द जो कि ट्रबल पैदा करने के लिए आप कहते हो, है ना, आप कोई इस तरह की बातें कहते हो, है ना, जिनका इंटेंशन होता है नुकसान पहुंचाना, जिनका इंटेंशन होता है ट्रबल क्रिएट करना। तो a mischievous representation of the demographic trend, तो भारत में जो जनसांख्यिकीय पैटर्न है, जो जनसंख्या से संबंधित जो पैटर्न है, उसको बड़े ही मिस्चीवियस वे में जो है प्रेजेंट किया गया। किसके द्वारा? बाय अ गवर्नमेंट एडवाइज़र, एक सरकार के सलाहकार के द्वारा। तो ये जो रिप्रेजेंटेशन दिया गया, इस रिप्रेजेंटेशन को केम इन हैंडी, देखो कम इन हैंडी इसका मतलब होता है यूजफुल होना, सहायक होना। तो ये जो रिप्रेजेंटेशन गवर्नमेंट एडवाइज़र के द्वारा दिया गया डेमोग्राफिक ट्रेंड्स के रिगार्डिंग, ये डेमोग्राफिक ट्रेंड्स का रिप्रेजेंटेशन जो है वो बीजेपी के लिए सहायक साबित हुआ, for the BJP to make insinuations, कि बीजेपी ने क्या किया, इस इन डेमोग्राफिक आंकड़ों का प्रयोग किया इंसिनुएशंस के लिए। देखो इंसिनुएशन का मतलब होता है इनडायरेक्ट हिंट, उसको हम बोलते हैं इंसिनुएशन। इंसिनुएशन का मतलब होता है एक तरह का इनडायरेक्ट किसी पर आप क्या करते हो, आक्षेप लगाना, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं इंसिनुएशन, इनडायरेक्ट संकेत about Muslims with the aim of polarisation. तो बीजेपी ने इन डेमोग्राफिक ट्रेंड्स का प्रयोग किया इनडायरेक्ट तरीके से, है ना, मुस्लिम्स को टारगेट करते हुए with the aim of polarisation. और उद्देश्य क्या था बीजेपी का? पोलराइजेशन। पोलराइजेशन का मतलब होता है ध्रुवीकरण। ध्रुवीकरण का मतलब होता है लोगों को दो भागों में, लोगों को दो विपरीत भागों में बांट देना। The BJP continued to accuse the Congress of, accuse के साथ में आता है ऑफ प्रीपोजिशन। अक्यूज का मतलब होता है एक तरह से आरोप लगाना। कांग्रेस ऑफ फेवरिंग मुस्लिम्स, कि बीजेपी जो है लगातार कांग्रेस पर मुस्लिम्स को फेवर करने का आरोप लगाती रही है। The Congress created trouble for itself, Congress ने अपने लिए ही परेशानी खड़ी कर ली। क्यों? एज, ऐसा इसलिए, वन ऑफ इट्स एडवाइसर्स, कि कांग्रेस के एक सलाहकार ने यूज्ड रेसिस्ट वोकेबुलरी, कि कांग्रेस के एक सलाहकार ने नस्लवादी शब्दावली का प्रयोग किया, जातिगत शब्दावली का प्रयोग किया टू डिस्क्राइब इंडियाज डाइवर्सिटी, कि भारत की डाइवर्सिटी का मतलब होता है विविधता, भारत की विविधता को डिस्क्राइब करने के लिए कांग्रेस के ही एक एडवाइसर ने रेसिस्ट वोकेबुलरी का प्रयोग किया और इससे कांग्रेस जो है स्वयं परेशानी में पड़ गई। वाइल, जबकि एस्पर्शंस, देखो एस्पर्शन का मतलब होता है आक्षेप, किसी का क्रिटिसिज्म करना, आलोचना करना, किसी की रेपुटेशन को नुकसान पहुंच-, पहुंचाना, उसको हम बोलते हैं एस्पर्शन। इसे हम हिंदी में कह सकते हैं कटाक्ष, या एक तरह से किसी पे आक्षेप लगाना, उनको हम कह सकते हैं aspersion. While aspersions against Muslims by the BJP about their population, about their population share, population share का मतलब हो गया जनसांख्यिकीय हिस्सा, वर ड्रेस्ड अप, ड्रेस अप का मतलब है आवरण में लपेट देना, एज अ कंसर्न का मतलब है चिंता का विषय, फॉर देयर वेलबींग। देखो जबकि बीजेपी ने जो भी आक्षेप मुस्लिम्स के खिलाफ लगाए, यानी कि मुस्लिम्स की जनसंख्या को लेकर जिस तरह के आक्षेप बीजेपी ने लगाए, वे आक्षेप किस रूप में कहे गए, किस तरह से लपेट के उन आक्षेपों को प्रकट किया गया, एक चिंता के रूप में, फॉर देयर वेलबींग, यानी कि ये कहा गया कि भाई ये जो पॉपुलेशन है मुस्लिम्स की, ये मुस्लिम्स लोगों के लिए ही हानिकारक है। ज़्यादा उनकी जो पॉपुलेशन है ना, ये उनके खुद के लिए ही हानिकारक है, उनके वेल बीइंग के लिए ना, उनके कल्याण में ही बाधक है। तो इस तरह से लपेट के बात जो है कही गई। जबकि द कांग्रेस प्रोक्लेमेशन, जबकि कांग्रेस के द्वारा जो घोषणा की गई अबाउट डाइवर्सिटी, भारत की विविधता को लेकर, लैंडेड एज रेसिज्म, तो ये जो कांग्रेस का प्रोक्लेमेशन था विविधता के संबंध में, ये किस रूप में उतर के सामने आया? जातिवादी या नस्लवादी कमेंट्स के रूप में जो है ये बात उभर के सामने आई। The interim bail given to Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal by the Supreme Court of India, कि दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो जमानत दी गई, फैसिलिटेटेड, फैसिलिटेट का मतलब होता है सुगम बना देना, किसी चीज़ को और ज़्यादा आसान बना देना। तो कुल मिला के अरविंद केजरीवाल को मिली बेल ने आसान बना दिया। किस चीज़ को आसान बना दिया? His return to the campaign trail, कि ये जो चुनावी अभियान चल रहा है उस चुनावी अभियान में वे लौट सकें, ये आसान हो गया अरविंद केजरीवाल के लिए जब उन्हें सुप्रीम कोर्ट से बेल मिल गई। Quick on his feet, quick on his feet का मतलब होता है बिल्कुल क्विकनेस दिखाते हुए, है ना, बहुत ही फुर्तीले, फुर्तीलापन दिखाते हुए। Mister Kejriwal has dragged the BJP, तो बड़ी ही फुर्ती दिखाते हुए मिस्टर केजरीवाल जो है उन्होंने बीजेपी को घसीट लिया, ड्रैग्ड द बीजेपी, किस चीज़ में? इनटू एक्सप्लेनिंग, कि बीजेपी इस चीज़ को एक्सप्लेन करे। किस चीज़ को एक्सप्लेन करे बीजेपी? दैट कि Narendra Modi would remain the PM even after completing 75 years of age in September next year, कि अगले साल सितंबर में मिस्टर नरेंद्र मोदी जो है 75 वर्ष के हो जाएंगे। तो क्या 75 वर्ष के होने के बाद भी मिस्टर मोदी प्रधानमंत्री बने रहेंगे या फिर उनकी जगह कोई और प्रधानमंत्री आएगा? मतलब मिस्टर केजरीवाल जो थे वो इस चीज़ की ओर इशारा कर रहे थे। किस चीज़ की ओर इशारा कर रहे थे? कि 2014 के टाइम पे मिस्टर मोदी ने जो है इस तरह की बातें कही थी कि भाई 75 इयर्स की एज अगर बीजेपी में किसी कैंडिडेट की हो जाती है तो उन्हें रिटायर कर देना चाहिए, उन्हें रिटायरमेंट ले लेना चाहिए। तो क्या ये बात जो मिस्टर मोदी ने 2014 में कही थी वे इसे फॉलो करेंगे या नहीं करेंगे? और अगर वे इसे फॉलो करते हैं तो अगले साल सितंबर में वो 75 वर्ष के हो जाएंगे, तो वो रिटायरमेंट ले लेंगे, तो फिर उनकी जगह कौन आएगा? तो इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए मिस्टर केजरीवाल ने बीजेपी को मजबूर कर दिया।
Mister Kejriwal has claimed for himself the central position in the opposition beyond the 2024 election. Mister Kejriwal जो है उन्होंने दावा किया है किस चीज़ का, कि भाई उन्हें मुख्य पोजीशन जो है दी जाए, कि विपक्ष पूरा की पूरा जो विपक्ष है उस विपक्ष में उन्हें जो है सेंट्रल पोजीशन मिले 2024 के इलेक्शन के बाद भी। By putting forth, put forth का मतलब होता है सामने रखते हुए, a list of nation wide का मतलब है राष्ट्रव्यापी, वेलफेयर गारंटीज, वेलफेयर गारंटीज का मतलब हो गया कल्याणकारी गारंटीज, है ना, कुछ इस तरह की योजनाओं को सामने रखते हुए देश के सामने, है ना, कुछ वेलफेयर गारंटीज को सामने रखते हुए मिस्टर केजरीवाल जो हैं उन्होंने विपक्ष में सेंट्रल पोजीशन का दावा अपने लिए किया है। तो ये जो दावा उन्होंने किया है इसके कारण क्या हुआ है, This has added to the tensions in the opposition space, कि जो विपक्षी खेमा है उसमें तनाव बढ़ गया है। वेयर, वेयर का मतलब है यहाँ पे जो विपक्षी खेमा है, जो विपक्षी पार्टीज हैं पूरी की पूरी, जो इंडिया ब्लॉक है, वेयर अ डेलिकेट, डेलिकेट का मतलब है बहुत ही नाजुक, डायनामिक का मतलब है गतिशील, इक्विलिब्रियम का मतलब है एक समान अवस्था, होल्ड्स का मतलब है मेंटेन करना, किसी चीज़ को बनाए रखना, टुगेदर। अब अगर हम विपक्ष की बात करें तो वहाँ एक बहुत ही नाजुक और बहुत ही गतिशील एक संतुलन बना हुआ है टुगेदर, और उस संतुलन के जरिए विपक्ष जो है बंधा हुआ है। हालांकि जो पूरा की पूरा विपक्ष है आइडियोलॉजिकल डिस्पैरिट फोर्सेस, तो उस पूरे विपक्ष में हमें क्या देखने को मिलता है, वैचारिक रूप से, यानी कि विपक्ष में जो पार्टीज हैं, जो लोग हैं, उनकी जो विचारधाराएं हैं वे किस तरह की हैं, डिस्पैरिट। डिस्पैरिट का मतलब होता है बिल्कुल अलग-अलग होना, बिल्कुल विभिन्न होना, असमान होना। तो असमान ताकतें, असमान ताकतों का मतलब हो गया कि जो पॉलिटिकल पार्टीज विपक्षी गठबंधन में है वे वे, वे, वे विचारधारा के तल पे बहुत ही अलग-अलग हैं, लेकिन फिर भी वे जुड़ी हुई हैं। तो वो जो जोड़ है वो बहुत ही डेलिकेट है, बहुत ही नाजुक है, और इस नाजुक जोड़ में एक तरह से टेंशन्स क्रिएट हो गई है मिस्टर केजरीवाल ने जो कुछ बातें कही हैं उससे। तो ये था हमारा आज का एडिटोरियल।